दस जानवरों के ओविश्वस्नी ये तद थे विश्व भर में ना जाने कितने अंगिनत बक्षी और जीव जन्तु पाए जाते हैं प्रित्वी इन छोटे बड़े जीव जन्तुओं से भरी पड़ी है हैरत की बात ये है कि इन में से कुछ ऐसे भी औसाधारण एवं विनेले जीव प्रित्वी पर विद्दिमान है जिनके बारे में हम जानकर भी अंजान हैं तो आईए फ्रेंड्स टॉप टेन हिंदी में आपका स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं टॉप टेन ऐसे जानवरों की जिनको आपने देखा तो होगा परंतु उनके विशेशताओं के बारे में नहीं जाना होगा तो आईए टॉप टेन हिंदी में जानते हैं ऐसे ही कुछ जीवों के बारे में जो अपने विविद्दाओं के कारण ही जाने जाते हैं सबसे पहले बात करते हैं शतुर मुर्ग की शतुर मुर्ग अपने किक्स से एक इनसान को मार सकता है जी हाँ, अपने लंबे पैरों की वजह से ये एक ही चरण में 10-16 फीट को कवर कर सकते हैं इसके पैर ही इसके भयानक हदियार होते हैं इसके अलावा इसके पैरों में एक लंबा, तेज पंक होता है जो एक मानव या एक शेर की तरह एक शिकारी को मार डालने में इसकी मदद कर सकता है एक प्रशिक्षित पीजिन्स इर्फान खान और रक्षे कुमार की तस्वीर के बीच अंतर बता सकता है कारण वे बेहत बुद्धिमान है ये एक ऐसा पक्षी है जो मानव चहरे की पहचान रखता है एवं उन्हें वर्ग इगरत में करने के लिए सक्षम पाया जाता है ना केवल इतना अगर आप एक पिजॉन्स पर चल लाते हैं तो वे आपको याद रखने की इतनी क्षमता रखता है कि अगली बार जब आप मार्ग बार कर रहे हैं तो आपके रास्ते से बाहर रहना जानते हैं वाइट टेल्ड डियर 30 मिनट प्रती घंटे तक गती से स्पिन कर सकता है आम रूप पर एक हिरन प्रती घंटे 28.4 मील चल सकता है परन्तु क्या आप जानते हैं कि सफेध दुम वाला हिरन एक घंटे में 30-40 मील की दूरी तै कर सकता है जी हाँ ये बात हमें हैरान कर सकती है परन्तु ये भी सच है कि इसके कदमों के बीच लगभग 18 इंच का अंतर होता है जो हिरन के प्रती घंटे 30-40 मील तक कवर करने में मदद करता है आप किसको सबसे ज्यादा ध्वनी बनाने वाले जानवर मानते हैं? शेर, बाग, कोई अन्ने जानवर थो आप गलत हैं ये हमबेक वेल है जो सबसे तेज आवास बनाता है एक बड़ा समुदरी स्तन पाई जीव जो 80 से अधिक अग्यात प्रजातियों में से एक है जो स्वेम राजसी वेल गीतों के लिए जाने माने जाते हैं परन्तु कि आप जानते हैं कि इसकी आवास एक जेट से भी ज्यादा जोरदार होती है जो केवल 140 डेसिबल तक पहुँशती है जबकि एक मानव द्वारा चलाना 70 डेसिबल तक होता है और 120 डेसिबल से अधेक आवास मानव कान के लिए दर्दनाख हो सकता है सुकिरल एक ऐसा जीव जिसके अगले दांत कभी बढ़ने से नहीं रुकते पर क्या आप ये भी जानते हैं कि इसकी पूँच उसके लिए एक सुरक्षा कवस का काम करता है अपने पूँच की मदद से ये विभिन्न मौसम के अनुसार अपनी रक्षा कर सकते हैं बरसात के मौसम में इसके पूँच एक छतरी के रूप में काम करती है और जब जानवर गीला होता है तो ये तौलिये के रूप में कारे करता है इसके पूँच एक शांदार उपयोगी चीज है जो संकट के समय अपने पंक को हिला के संकेत दे सकता है पेंग्विन हवा में 6 फीट कूद सकते हैं परंतु उडान भरने के बजाए पेंग्विन की पंग समरचनाई तैराकी के लिए विक्सित की गई है इनकी विशेशता ये है कि पेंग्विन प्रती घंटे 15-25 मील की रफतार से पानी के नीचे तैरते हैं जबकि इनके पंग तो होते हैं पर ये उड़ नहीं सकते हैं लेकिन गंभीरता से कूद सकते हैं ये एक ऐसी प्रजाती है जो 9 फीट या 3 मीटर तक कूद सकते हैं लेकिन पेंग्विन उड़ नहीं सकते मुर्यों की आबादी मनुश्यों की आबादी के बराबर है क्या आप जानते हैं कि सयुतत, राष्ट्रे, दुबारा ये अनुमान है कि दुनिया की सबसे ज्यादा आबादी वाला पक्षी या तो लेगोर या अग्यात मास चिकन है ये सच है कि मास मुर्गियों को हर 6-8 सब्ता में वद्ध किया जाता है वरना एक साल के दौरान वे 20 अरब या उससे अधेक के संख्या में हो सकते हैं हाला कि मुर्गियों को गिनना बहुत मुश्किल होता है परन्तु अनुमान से पता चल जाता है कि ये 20 अरब से ज्यादा है अलिगेटर पीछे की ओर नहीं जा सकता जैसे पैंग्विन और कंगारू ये मगरमच की भाती दिखाई देता है परन्तु उससे भिन्न होता है जब ये उजाई पर चल रहा होता है तो उसके पुर्ण शरीर और उसके पूँच का अधिकांश हिस्सा जमीन से बाहर होता है इसका ये रूब मुख्य रूब से तब होता है जब ये पानी से बाहर हो रहा होता है या कभी बाधा को बार कर रहा होता है लेकिन अपनी मोटी मास्पेशियों की पूँच के कारण पीछे के दरफ नहीं चल रहा है क्या आप जानते हैं कि पांडा दुनिया का सबसे अच्छा जानवर है आप शायद पांडा को चीन से आराध्य भालू के रूप में पता है जो केवल बांस खाती है परन्तु ये बहुत कम लोगों को ग्याद है ये कितना सुस्त होता है अध्यान से पता चलता है कि इस लैली भालू के रूप में पांडा की गती धीमी होती है ये प्राणी बांस के 27 LB तक खाने में 14 घंटे व्यतीत करते हैं वे धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और कहीं भी सो सकते हैं क्योंकि उनके पास निश्क्री ये थायरॉइड है तो ये था हमारे आज के टॉप 10 जानवरों के अविश्वसनिये तक थे उमीद है हमारे बाकी वीडियोस की तरह आपको ये भी अच्छा लगा होगा और अगर ऐसा है तो कमेंट करें और अपनी राय दें हम कोशिश करेंगे कि इसी तरह आपको अपनी वीडियोस के जरिये जानकारी देते रहें अपने वाटसएप ग्रूप में भी हमारे वीडियोस को शेर करते रहें करेंगे करेंगे करेंछ आपको अवीडियोस को श도न करेंगे करेंगे को अबातों करेंगे करेंगे